bgmi के 2.7 अपडेट के बाद जब आप पैराशूट से लैंड करते हो तो आपके हाथ में रहता है एक मिली वेपन एंड ये सबसे ज्यादा दिक्कत देता है हॉट ड्रॉप के अंदर। मैंने काफी बार गन पिक कर लिया है, जब फायर करने जाऊंगा तो मिली वेपन चल जाता है एंड इसके चक्कर में मैं भाई काफी बार मारा हूं एंड काफी ज्यादा फ्रस्ट्रेटिंग चीज है। तो आज इस वीडियो के अंदर देखेंगे कि क्या आप ये मेली वेपन को डिसेबल कर सकते हो। एक ऑप्शन भी है एडवांस कंट्रोल के अंदर, उसके बारे में भी जानेंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना एंड नीचे कमेंट के अंदर बताओ भाई आपको ये फीचर कैसा लगा है मिली वेपन का एंड कितना बार आप मरे हो एनिमी के हाथों। तो कल जब मैंने हॉट ड्रॉप के अंदर उतरा एंड फिर दो तीन बार मरा तो मैं भाई फ्रस्ट्रेट हो चुका था। मेरे दोस्त तब भी मुझे बताता है कि भाई ऐसा एक सेटिंग है जिसको अगर तू एनेबल कर देता है तो ये जो मिली वेपन है ये चला जाएगा। मैं बोला भाई कौन सा सेटिंग है जो कि मुझे नहीं पता है। तो आपको जाना है सिंपली कंट्रोल के अंदर, फिर एडवांस कंट्रोल के अंदर थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा auto equip melee weapon. तो उसने कहा कि इसको एनेबल कर दे तो ये चला जाएगा। तो मैं फिर एनेबल किया एंड अभी देखो क्या होता है। तब भी जो पैराशूट से लैंडिंग करने के टाइम आपका जो मिली वेपन है वो हाथ में आ जाता है। तो ये जो सेटिंग है ये इसको डिसेबल या एनेबल करने से कोई भी आपका फर्क नहीं आएगा। तो ये सेटिंग का एक्चुअल यूज मैं आपको बता देता हूँ। तो इस सेटिंग को अगर आप एनेबल कर देते हो तो एनेबल करने के बाद जब भी आप गन स्विच करोगे, मतलब अपने गन को अपने बैक में रखोगे, तो ऑटोमेटिकली जो मिली वेपन है वो आपके हाथ में आ जाएगा। चाहे आपके पास कोई सा भी मिली वेपन हो, मशेटी हो या फिर पेन हो, मतलब जब भी आपके हाथ में कोई सा भी गन नहीं रहेगा ऑटोमेटिकली मिली वेपन आ जाएगा। तो ये काफी दिक्कत देने वाली चीज है, जिसको अच्छा लगता है उनके लिए तो सही है, पर मुझे इतना खास नहीं लगा तो मैं इसको डिसेबल करके रखता हूँ। तो देख सकते हो डिसेबल करने से नॉर्मली खाली हाथ आपका कैरेक्टर दौड़ने वाला है एंड अगर आप इसको एनेबल करके रखते हो तो ऑटोमेटिकली जो मिली वेपन है वो आपके हाथ में आ जाएगा। तो ये सेटिंग का यही यूज है। तो अभी जो मेन पॉइंट है कि भाई लैंडिंग के टाइम जो हाथ में मिली वेपन रहता है उसको डिसेबल कैसे करें। तो देखो PUBG mobile के अंदर पहले ही ये ऑप्शन आ चुका है एंड आज तक कोई भी ऐसा ऑप्शन देखने को नहीं मिला है। तो कह सकते हो bgmi के अंदर भी ऑब्वियसली ये ऑप्शन नहीं है कि आप इसको डिसेबल कर पाओ। आपको हाथ में ही आपका जो मिली वेपन है वो देखने को मिलेगा जब आप लैंड करोगे। तो अगर आपको परेशानी होता है तो थोड़ा याद से आपको इसको एक बार टैप कर देना तो ये बैक के अंदर आ जाता है एंड काफी फायदेमंद भी है। मैंने एक दो बार बंदे को भी मारा है, दो शॉट में बंदा नॉक हो जाता है। तो एकदम क्लोज फाइट में आप इसका हेल्प भी ले सकते हो। एंड अगर आपको बहुत ही ज्यादा फ्रस्ट्रेट कर रहा है, उतरने के साथ ही आपको इसको बैक के अंदर रख लेना है एक बार टैप करके। बाकी जब पैराशूट लैंडिंग के टाइम गुलाटी वाला ऑप्शन आया था तब भी काफी लोग फ्रस्ट्रेट हुए थे कि भाई गुलाटी वाला क्यों आया है, तब काफी लोग जंप करके उसको सही करते थे। एंड अभी तो शायद जंप भी नहीं होता है, अभी एकदम गुलाटी मार के कैरेक्टर खड़ा होता है। तो कह सकते हो ये जो छोटे मोटे चीज है भाई काफी ज्यादा फ्रस्ट्रेटिंग चीज है, क्योंकि हॉट ड्रॉप के अंदर भाई ये सारे छोटे मोटे फैक्टर ही काफी ज्यादा मैटर करते हैं गन फाइट लेने में। तो काफी लोगों का कंफ्यूजन था कि क्या हम लोग मिली वेपन को डिसेबल कर सकते हैं, तो आंसर है नहीं, अभी आप इसको डिसेबल नहीं कर सकते, आपको इसको हाथ में लेके ही उतरना पड़ेगा। एंड इन फ्यूचर अगर क्राफ्टन चाहे तो इसको डिसेबल वाला कोई ऑप्शन ला सकते हैं। तो फिलहाल ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, अगर इन फ्यूचर आता है तब मैं और एक डेडिकेटेड वीडियो के साथ आपको बता दूंगा। बाकी कितना ज्यादा फ्रस्ट्रेटिंग चीज है आपके लिए कमेंट के अंदर जरूर बताना। तो आज का ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा कमेंट के अंदर बता सकते हो। बाकी वीडियो को लाइक करके अपने bgmi ग्रुप्स के अंदर शेयर कर देना। बाकी इंस्टा पे फॉलो नहीं किया फॉलो कर लेना, इंस्टा आईडी है RP Information. कल मैंने एक एक सूट का स्पिन किया है, वो भी बिल्कुल फ्री सिल्वर फ्रेगमेंट में। क्या कुछ मिला अगर आपको देखना है राइट साइड के अंदर वीडियो आ रहा है। एंड अगर आपको पॉपुलैरिटी बैटल इवेंट के बारे में डिटेल में जानना है लेफ्ट साइड के अंदर वीडियो आ रहा है, आप चेक कर सकते हो।